भारत में कोरोना की रफ्तार बेकाबू हो गई है। हर रोज तेजी से बढ़ रहे आंकड़ों के चलते अब देश में कोरोना मरीजों की संख्या छियालीस लाख के पार पहुंच गई है। वहीं मरने वालों की संख्या भी सतहत्तर हजार से ज्यादा हो गई है। महाराष्ट्र देश का इकलौता राज्य है जहां 10 लाख से ज्यादा लोग कोरोना की चपेट में हैं। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के संतानवे हजार पाँच सौ सत्तर नए मामले सामने आए तथा देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर छियालीस लाख उनसाठ हजार नौ सौ चौरासी हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी शनिवार सुबह आठ बजे तक के आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में एक हज़ार दो सौ एक मौतें हुई हैं और अब तक देश में सतहत्तर हजार चार सौ बहत्तर कोरोना मरीज अपनी जान गंवा चुके हैं, जबकि छत्तीस लाख चौबीस हजार एक सौ छियानवे मरीज अब तक ठीक हो चुके हैं। महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण का आंकड़ा 10 लाख के पार पहुंच गया है। शुक्रवार को एक दिन में रिकॉर्ड चौबीस हजार आठ सौ छियासी नए मामले सामने आए। पुणे, मुंबई और ठाणे महाराष्ट्र राज्य के तीन शहर ऐसे हैं जहां मामले एक लाख से ज़्यादा हैं। वहीं दिल्ली में भी कोरोना मरीजों की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है। दिल्ली में लगातार तीसरे दिन शुक्रवार को कोरोना वायरस के चार हजार से ज़्यादा नए मामले सामने आए। शुक्रवार को दिल्ली में कोरोना वायरस के चार हजार दो सौ छाछठ नए मामले मिले, जबकि 21 मरीजों की मौत हुई। इसी के साथ दिल्ली में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की कुल संख्या बढ़कर दो लाख नौ हजार सात सौ अड़तालीस पहुंच गई है। राष्ट्रीय राजधानी में अब तक इस खतरनाक वायरस से चार हजार छह सौ सत्तासी मरीजों की मौत हो चुकी है। बिहार में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक दशमलव पचपन लाख के पार पहुंच गई है। बिहार में अब तक एक लाख उनचालीस हजार चार सौ अट्ठावन कोरोना मरीज स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि इस महामारी से अब तक सात सौ संतानवे लोगों की मौत हो गई है। मध्य प्रदेश में शुक्रवार को कोरोना वायरस संक्रमण के एक दिन में सर्वाधिक 2240 नए मामले सामने आने के साथ संक्रमितों की संख्या तिरालीस हजार छह सौ उन्नीस पहुंच गई है। वहीं राज्य में मरने वालों की संख्या बढ़कर एक हजार छह सौ इक्यानवे हो गई है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।